हेलो फ्रेंड्स, तो सीटेट के कुछ डाउट यहाँ पर हम क्लियर करने वाले हैं। देखिए कमेंट किया गया है यहाँ पर कि जो है दोनों पेपर के लिए क्या 180 नंबर अगर हैं तो क्या दोनों क्वालिफाई माने जाएंगे। मतलब आप समझिएगा, इसमें कमेंट है टोटल 90 लाने होते हैं। जैसा कि आपको पता है सीटेट में क्वालिफाई करने के लिए 90 मार्क्स जनरल कैटेगरी के लिए लाने होते हैं, अदरवाइज़ ओबीसी एससी एसटी को 82 मार्क्स क्वालिफाई माना जाता है। और इन्होंने पूछा है 90 प्लस 90, मतलब अगर 90 प्लस 90 180 होते हैं 300 में। ऐसे देखिए यहाँ पर आपको अगर ये कन्फ्यूज़न है कि 300 में से अगर आपके 180 आते हैं दोनों मिला के, तो ऐसा कुछ यहाँ पर रूल नहीं होता है। आपको दोनों पेपर में अलग अलग क्वालिफाई करना पड़ेगा। मतलब कि आप अगर देखिए पहला पेपर नाइन्टी अगर ला रहे हैं और सेकंड पेपर में अगर आपके 90 प्लस या 90 से कम है, ठीक है, तो इसमें क्वालिफाई तब माना जाएगा जब आप दोनों में 90 प्लस होंगे। अब वो चाहे, अब ये सोच रहे हैं कि एक में 100 आ जाएं और एक में 80 आ जाएं, तो क्या दोनों अगर 180 हो जाता है तो क्या क्वालिफाई माना जाएगा दोनों पेपर? ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये एक डाउट क्लियर हो चुका होगा आपका। और एक यहाँ पर पूछा गया क्वेश्चन, दोनों पेपर भरा है। देखिए दोनों पेपर अगर आपने भरे हैं सीटेट में, और क्या दोनों पेपर एक ही स्कूल में होंगे या फिर या एक ही दिन होंगे, तो ऐसा बिल्कुल एक ही स्कूल में या एक ही कॉलेज में होंगे और एक ही दिन होंगे। टाइमिंग हमने बता दी है। और अगला कमेंट यहाँ पर आपका टाइमिंग से रिलेटेड है। इसमें देखिए एक क्वेश्चन पूछा गया है कि पेपर 6 टू 8 वाला पेपर दे सकता हूँ जबकि दोनों भरे हैं, मतलब कि फॉर्म दोनों इन्होंने भरे हैं और क्या एक पेपर दे सकते हैं, क्योंकि 10 बजे इनका बीएड का एग्ज़ाम है। तो ये बहुत ही ऐसी बात हो गई है कि इसमें आपके दो एग्ज़ाम एक ही दिन पड़ गए हैं। तो चलिए कोई बात नहीं, बीएड का एग्ज़ाम आपका देना बहुत ज़रूरी है, जिसका भी कमेंट है यहाँ पर माधव नितेश जी का। तो थोड़ा यहाँ पर देखिए आप फर्स्ट पेपर ना देखें और ये बोले हैं कि जल्दी कमेंट करके बताएं या जल्दी आंसर दें, तो फिलहाल ये एक दिन पहले का कमेंट है, तो आप समझ सकते हैं बीएड का एग्ज़ाम आप छोड़ सकते हैं और सेकंड पेपर आप दे सकते हैं, वो आपका क्वालिफाई माना जाएगा अगर आप क्वालिफाई होते हैं। और इसके अलावा बीच के टाइम का डिफरेंस पूछा है एक लोगों ने, राधिका यादव ने, क्या है बीच के टाइम का डिफरेंस, मतलब कि आपका पेपर पहला जो होगा वो 9:30 से लेकर 12 तक होने वाला है, एंड then उसके बाद सेकंड पेपर जो होगा वो आपका 2:30 से 5 बजे तक होता है, मतलब 2:30 से 5 बजे तक। उम्मीद है डाउट क्लियर हो गया होगा। कोई और डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलेंगे नेक्स्ट जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।